भारत की महान पौराणी कथाओं का संगर सब्स्ट्राइब करें भक्ती कथा प्रिया लक्षमी यह आज तुम्हें शू भक्ती का विचार कैसे आया महाप्रभू आपको ध्यान मग न देख मैं संसार भ्रमन के लिज़ें संपूर्ण जगत में जहां भी देखो शीव की मही माही चाहिए हूं शीव की पूजा शीव का नामस्मरण शीव के मंत्रों का जाब सोचा मैं ही इससे विलक्यूं नहीं मैं भी ओम नमस्षिवाय मंत्र के जाब का आनन्द ले दू उत्तम अति उत्तम सुख और शांती प्राप्त करने के लिए शीव भक्ति से बढ़कर अन्य कोई उपाए नहीं इस नाम में स्रिष्टी की धड़कन है और स्रिष्टी धड़कन को लैबद करने वाले भी स्वयम सदाशिव ही है शिव सरवत्र है शिव सरवग्य है और शिव भक्तों का सरवस्व भी है यह आप क्या रहें प्रभू आप जो जग्दीश्वर है वीश्व के पालन करता हैं मैं जग्दिश्वर और सृष्टि का पालन करता अवश्य हूं, किम्तु सदाशीव के इच्छ नुसार ही, मैं अपना करतावी पालन करना हूं, मैं और ब्रह्मा दोलों ही उनकी कामना के फल है, ये शास्वत सथ्थ्य है कि सदाशीव ही सृष्टि के स्रिजक, पालक और संघारक हैं जिस प्रकार शिफ की इच्छा से ही समयदुर मन्थन हुआ तुम्हारी उत्पत्ती हुई और तुम मुझे पती रूप में प्राप्त कर सकी जन जन को धन वैभव की प्राप्ति तुम्हारे ही कृपा से होगी उसी प्रकार कोई भी भग मेरी यापना करते हुए शिव की स्तुति नहीं करेगा उसे मेरी कृपा और प्रहें कभी भी प्राप नहीं होगा आपके मुख कमल से शीव महिवा सुनकर मेरा जीवन सफल हो गया मैं सदा पत्नी धन का पालन करोंगी आपका नामस्मरन करोंगी जैसे आपके परंभर नारत करते हैं नारायर, नारायर, नारायर प्रनाम परंपिता आपने मेरा समरन किया हाँ ए सहितू की मेरा एमानष फुट्रादेशित कार्यों को ना देवन का गास से भी बढ़कर त्वलित गती से करता है तुम देवलोंग के दूर सचार नारायर, नारायर, सब नारायर की खृता है मेरी प्रशनशा तो हो चुकी है अब कार्यादेश भी देवे, तो उच्छे फोगा ए नारायर, तुम उच्छां के स्वह्म साक्षी हो जब समुज्व मर्थन से विश्व अगला, हाहा कार मच गया रिश्व के प्रभावं से सावित रिश्टी को बचाने के लिए तरुना साधर शिर्व हलार पार करके नीज करत कहला है अगवान शिर्व को भक्त बच्सा उन्होंने अपने भक्तों को ही नहीं जन जन को सभी जीवित खानियों को विश्टे कूप रभावं से बचाने के लिए अलहाल पान किया यदि वे हलाहल पान न करते तो आज स्रिष्टी कास्ति को ही में होता परके लिए यह जो सब्सक्राइब कि अधिया पान के पूल विए परयाप्ति विश्ट बातावरन में घुबल गया था प्रदूशन के जिन यहां वातावरन में तिश्टी को चत्वी हो रही है अधियों के सुरक्ष्ट के तिश्टी कोंड से इस प्रदूशन को मेड़ाना अती होख्ष्ट ने यहीं सोच कर मैंने ए यह ज़िए कहा संपन्न होगा यह ज़िए प्रयाप की पर दूप दूप पर लेघा इसमें भाग लेने के लिए कभी देवताओं रिश्री मुणी मुपामत्विर कड़ने की मेरी अवियाश्चा है और आमत्र तेरे का अहत्पूर्ण कारे मैं तुम्हें सौना हुए बर्मपुता इतने बहत्पूर कारे का इस अकिल्चन नारत को सौपना ये दर्शाता है कि आपके मन में मेरे प्रफिर कि क्रिफा और स्नेर आपके स्नेर खुपा का मैं सदा के लिए अफरी इस अवार्टी कुए शक्तर नहीं है कि यह कुंग काले हमें तुम्हें कि परदबख होने के लादे तो सब कित्री है कि तुम्हारा कोई कुछ नहीं बगा सकता है कि तो इतने वाद बढ़ते हो कि खटिन कि अच्राइब ज़नी से कथिन काली जएक ताचत की इतना कर देखें सब आपके अशरवात का परदा का परंपता अब कुझे आग्या देखें है कि अजिए कि अजिए मैं कि करें तर के दोजोरा आज तुमने यहाने में शिवगणों का नेत्रे तो नेत्रे तो नेत्र किया स्वाल आपके चिंतन में ऐसा खोथी कि समय का ध्यान ने रहा है वे ख्षमा चाहते हैं जब हमारे चिंतन कर रही थी तो इसमें क्षमा की कोई आवश्चता ने एक प्रभू शूशंकर आज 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 से पूछने की कुछ मन में जग्यासा जाएंगे जग्यासा का समाधान अ आपका चिंतन कर रही थी आप तो सदा समाधी में लीन रहते हैं क्या आप भी उसी का ध्यान कर रहे थे जिसका चिंतन माता कर रही थी नंदी के इस प्रश्ण का उत्तर तुम ही दो सके हैं संसार की सभी प्रश्णों का उत्तर तो आपके पास से प्रखो मैं तो किन आपका तो नंदी को यह बता दो कि तुम मेरा चिंपन कैसे कर वही तो किस प्रकार से तुम अपने मन में मुझे नहार वही स्वाल आप में मुझे बताया था कि शेफ्ट और शक्ति अभिल है और मैं स्वेप शक्ति काबदार हूँ परंतु परंतु क्या देवी क्या तुम्हें मेरे कथन पर संदिय है आपकी बातों पर संदिय कैसा है मेरे मन में भी वही प्रश्ण जागा था जो नंदी के मन में जागा है प्रभु जब मैं स्वेम आपके पास हूँ तो आप आखे बन करके किसका ध्यान करते रहते हैं आप आप भोलेनार माता वही पूछ रही हैं जो मैं पूछने का इच्छुक्त नंदीर सतीर कि जब हमारी आखें बंध होती हैं तब हमारे सम्मत होती है सदाश्य की जोति वह जोति जो श्रिष्टी का निर्माण और संखार करती है कि यहीं जोति 4 जोती के नाम से वी जैनी जाते हैं तथा भम जोती के नाम से भी प्रसित अग nuclear project of आपके दर्शन के लिए कैसे आ सकता हूँ आज आपने मेरा स्वरण किया और मैं आपकी सेवा में उपस्तिक्त देवर्शी आज प्रभू ने आपका स्वरण किया देवी सती नारत की शक्त शली से भ्रमित होकर सुनने वाला सोचता ही रह जाता है महेश्वार्ट यह आप नेरी निंदा कर रहे हैं यह प्रशंशा मैं समझ नहीं पाहिए हुआ हम तो सदा तुमारी प्रेशन साही गठना रहां अब बताओ यहां किस विश्च विश्च उद्देश्य से पधारे होगे नहीं शवर्ट इस समय तो मैं परमपिता ब्रह्मा जी का दूत बनकर आया हूं नार आयो मारा आयों यह लादेव की दूट हमातार परम्पिता ब्रह्माजी निकिया है के समुत्र मंतं से होने वाले प्रदुशन से मुद्टी हे तू एक महा यग्य का आयोजन्थ किया जाए अतियुत्तम विचारे ख्रमदेवता कहां होने जा रहा है यह महान यग्य प्रयात की धर्म भूमिता परम्पिता ब्रम्हजी ने यग्य है तू आपको सादर में मंध्रम भीचाइज चाहिए हुआ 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 है हम अश्य धर्म यग्य में सम्मेलित होंगे आपकी स्विकृति से मैं धन्य हुआ है अब मुझ्या क्या क्या है विद्शी आप इतना शीवरी जाने के क्यों सोच रहे हैं जब नारत का उद्देश्य पूंध हो जाता है तो वह एक पल भी कहीं नहीं रु परंतु अब ये परंतु कैसा है परंतु इस समय मुझे कई महानव भू को प्रयाग यग्य का निमंतरन देने के लिए जाना है परम पिता ब्रमाजी की आग्या है कि एक कार्य मैं शीग्रती शीग्रत संपन में करो तो ये शिब कार्य से हम तुम्हें रूकेंगे हैं जाओ तुम्हारा कल्याण हो स्वामी येदी आग्या हो तो कुछ पूछो क्या भी कोई प्रशन शेष रह गया है स्वामी क्या प्रयाग यग्य में मैं भी आपके साथ समय दो पह सकती हूँ एक और महायग्य दूसरी और पुनिस थली का तरस परस दो दो पूव्य की कारिया एक ही साथ हो जाएंगी स्वामी नहीं देवी इटि बिना निमतरन कहीं जाना उचित में यदि उचित समझते तो ब्रह्मदेव अवश्य संदेश देश देशते मारे कि पिता ब्रह्मदेव ने इस यग्य की देबी लिए घोरीच्स के साथ मुझे निमन्तरन क्यूंए भेजा क्या मैं इस योग्य भी नहीं कि इस महान यग्य में सम्मिलत हो सको कर दो लो नहीं कि अहीं। कि अधर देने हैं तू अपने मस्तक जुका कर मुझे परनाम किया इंतो तुम ने मेरे अपने जमाता होते हुए भी मेरी ओन देखा तक नहीं राजन मैं इस पवित्तर प्रेवेजन में यग य अग्नी के ओर देखा था जो किसी भी व्यक्ति विशेश से अधिक वंदनीय है अचते अब तुम इस योग के इली रह गए हो कि इस यग की पवित रगनी को अपन अब तो मात्रशास्त विधिक अभेलना और नीती मर्ग को कलंगित करने वाले पखंडी तुष्ट और पापाचारी पुष्ट बात रह गए हो कि शम्षान में निवास करने वाले उत्तम पूल और चंद से इंची से कंगो इस यग से भाइस्क्रित कर दिया और तेलताओं के साथ इसे यग का वहीं भागना दिया जाए अरे महामुर्ग तुष्ट पुद्धी दाक्ष्ट तुमने भगवान भोले नाथ को यग्य से भ अपमान कर दिया है जो शुष्ट के रचेता है जो पालन करता है और एक दिन संधार करता भी होंगे शिवगणों तुम सब के सब इस यग से बैश्क्रित हो जाओं तुम सब के सब दीच और पखेंडियों सिर्फ पर चटा शरीर पर फस्त हट्यों के अबुशन पहने पस् सब्काव यह मेरा च्राफ है ज्राब है ज्राफ है औब दक्ष तुझे शिवतवा का तनिक्वी ज्यान नहीं तुझ जह से अमकार्यों ने महेश्वर का उपहास किया है इसलिए शीव तेश के प्रभाव से मैं तुझे इश्राब देता हूं कि तुझ जैसा प्रामण वेध ज्यान से वंचित हो जाए तुझ पत्व ज्यान से विमुख हो जाए और तेरा मुख पश्चुर समान हो जाए नंदी तुम्हें इस प्रकार बोधिक नहीं होना चाहिए तुमने वेर्थी भ्रामनकुल को शाप देड़ा रहा है जहां तक मेरा प्रशन है मुझे तो किसी भी प्रकार का कोई शाप छूब भी नहीं सकता है तुम तो ज्यानी हो नंदी संकादिक रिश्यों को तत्व ज्या अब शांत हो जाओ और निश्चिंग भी तुम्हारे आराथ्य का कोई कुछ नहीं विगाड़ सकता है मैं तो यग्य हूँ मैं ही यग्य कर्म हूँ यग्यों का अंग मुथ उपकरण हूँ यग्य की आत्मा भी मैं ही हूँ यग्य परायन जज्मान हूँ और यग्य से भहि इसक्रिप भी मैं ही हूँ चलो हम गलाश लॉट चलें है को तो पाच यह कि फूर करो इतना सब कुछ हो जाने के उपरांथ इस यह का आर्थी क्या रहे गए अविताश्री मेरा जितियां से हट चुका है दक्ष फुत्र दक्ष दलिक सुलो चराजर जगत पती शिव शंगर का अपमान करके फुत्र दक्ष ने उचित नहीं किया अगालों प्लोग का पैणाम अच्छा नहीं होता